लो फ्रेंड्स ऑटो सेक्टर का एक पिनी स्टॉक जिसका रेट इसरी 44 रुपीज क्यों कि अटो सेक्टर में फंडामेंटली साउंड आपको पिनी स्टॉक मिलता नहीं है वो इस आपसे इसको पिनी स्टॉक बोल रहा हूं है जो कि 44 रुपीज है और 52 भी खाय था 63 चाहिए और वह जीन फाई करके जो कंपणी उनसे इनका टाय पे और यह बड़ी-बड़ी कंपनियों को सप्लाय करती अलॉइविल्स लेकिंज जैसे होंडा यामाहा सुजुकी प्याज यो तो यह सब कंपनिया जो वर्ल विनावन कंपनिया उनको एस्पॉर्ट करने का काम विल जम किया है उसके अलावा है इसके इंडिया में वंडान तू विलर में इंका कस्टमर विजाज है और हिरो हिरो नोटर्स यह अच्छे से इनके पास और के धारई इसके बारे में जान लेते हैं इसका फ्राइड का क्लोजिंग जैसे के मैंने बताया वो था 44 रूपीज 52 भी खाय था 63 रूपीज पी है 23 का जो कि अच्छा है EPS है 1.60 का जो इसके रेट के साफ से काफी अच्छा है बिकोज जन्रली ऑटोवाल सेक्टर के जित्ते भी कंपनियां उनका और वैल्योशन है इतना EPS पे रेट में मिलती नहीं है Debt Ticket Ratio है 0.90 जो कि अच्छा है एक से कम है प्रोमोटर होल्डिंग है 51 परसेंट जो कि काफी कन्विंसिंग है FII का होल्डिंग है 0.30 परसेंट और FII ने इसी कॉर्टर में इसमें एंट्री मारी है जो कि एक पॉजरी बात है DIA का होल्डिंग है 1.87 परसेंट DIA ने भी इसमें इस कॉर्टर मिस्टेक बढ़ाया है 0.44 परसेंट से तो वह भी एक पॉजरी बात निखल कर आती है इन-on-year and quarter quarter की बात करें तो जून सब्टेंबर 2020 में इसको लॉस्ट था 4.71 लाग रुपीज बिकाज जब कुवीड का था जब ऑटो सेंटर सब मरावा था ओर्टर नहीं थी उनके पास तो इस सब एंटेज बन थी ऑटो इंसले एंसले इस की उसके आलावा सब्टेंबर 2021 में लॉस्ट था 1 करोड 15 लाग रुपीज क्योंकि अभी भी काफी पाइलप था स्टॉप का जब उस टाइम पे भी इसमें ज्यादा सेल नहीं हुआ होगा बट सब्टेंबर 2021 में प्रॉफिट बढ़कर हो गया 6 करोड 70 लाग रुपीज तो दोस्तों आप द कारण इसमें अच्छा प्रॉफिट आने का उमीद है तो कंपनी का नाम है रिको आटो इंडिया लिमिटेड यह कंपनी अच्छी हो सकती है डिसेम्बर कॉटर अच्छा है तो यह शेवर हमें 100 के पार भी जाता हो दिखेगा मार्केट के उपर भी डिपेंड है बट कंपनी अच्छी है जो लोग आटो सेक्टर के अंसेलरिस के कंपनी आपने स्टॉप में रखना चाहते हैं फंडामेटले साउंड तो उसमें से यह कंपनी हो सकती है इसको आप स्टेडि करके भी डिसेजन ले सकते हैं तैंक्यो